हाई फ्रेंड्स कैसे है आप लोग आज की वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ कियसे मैंने ये clean make up look create किया है तो चुलिए आगे बटते हैं और देखते हैं कि मैंने ये make up look कैसे create किया है तो सबसे पहले मैं यूज़ करी हूँ मैं का Prep and Prime Fix Plus काफी popular product है ये and for all good reasons मैं यूज़ कर रही हूँ simple का moisturizer मेरी acne prone skin हो रखी है और मैं चाहते थे कि मैं अपना जो usual moisturizer हो रहे है वो यूज़ करूँ तो वही मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर आप अपने पसंद का कोई भी moisturizer यूज़ कर सकते है जो आपकी skin को suit करता हो अच्छे से हम अपने skin को moisturizer कर लेंगे और अब मैं बढ़ रही हूँ एक face primer जो कि pores को fill करता है उसे use कर रही हूँ यह है Maybelline का primer इसे मैं अपने cheeks के पास लगा रही हूँ क्योंकि वहाँ पर काफी बड़े pores है यह product pores को fill करने के लिए यूज़ कर रही हूँ मैं यह silicone texture का primer है मैंने जो भी products यूज़ के हैं जरूरी नहीं है कि आप भी वो products यूज़ करें आप अपने skin के हिसाब से products को यूज़ करें और अब हम आगे बढ़ते हैं मैं use कर रही हूँ Swiss Beauty का base makeup base और इसे मैं अपने skin पर अच्छे से apply करूँगी यह white-ish दिख रहा है पर इसमें एकदम fine shimmery particles है यह skin पर बहुत ही अच्छा देखता है और glow-y लगती है हमारी skin इसलिए मैं ऐसे अपने foundation को apply करने से पहले apply कर रही हूँ usually मैं ऐसे makeup based products को अपने foundation के साथ mix करके भी use करती हूँ अब मैं यह brush चुकि मैंने amazon से purchase किया था उसे use करके product को अच्छे से spread कर रही हूँ आपको अगर brush use नहीं करना है तो आप अपने fingers को भी use कर सकते हैं या फिर damp sponge भी use कर सकते हैं अच्छे से मैं product को spread कर रही हूँ ज्यादा pressure ना apply किया करें जब भी आप brush को use कर रही हूँ या फिर damp sponge को use कर रही हूँ अराम से करें काम इसके बाद मैं यह वाला foundation को use कर रही हूँ जो की है Maybelline का fit me foundation in the shade 310 sun beige और इसे मैं use कर रही हूँ brush के मदद से यह matte finish देता है आप चाहें तो dewy foundation भी use कर सकते हैं मेरा मन था इसी foundation को use करने का क्योंकि मेरे skin को suit कर रहा है और मैंने अपना जो makeup base है या फिर वो Swiss beauty का product मैं ने apply किया था तो यह वाला जो matte foundation में apply कर रही हूँ काफी हलके हाथों से use कर रही हूँ तो heavily use नहीं कर रही हूँ तो I'm expecting कि सब कुछ अच्छा ही रहे देखें यह कैसे अच्छे से skin like feel हो रहा है अब देख सकते हैं कि एकदम cake ही नहीं लग रहा है नहीं heavy लग रहा है मैं हमेशा थोड़ा थोड़ा product लेके use करती हूँ और अगर चाहिए होता है तो और थोड़ा लेके मैं apply करती हूँ एक ही बार में मैं ज़्यादा product use करना पसंद नहीं करती हूँ अच्छे से brush की मदद से मैं foundation को spread कर रही हूँ cheek area पर काफी acne marks या kind of active acne है अभी भी मुझे तो मैं काफी हलका हाथ use कर रही हूँ makeup apply करने के लिए इस area पर मुझे लगा कि और थोड़ा coverage चाहिए तो मैंने थोड़ा और foundation apply कर लिया है अपनी finger की मदद से और अब मैं brush की मदद से product को अच्छे से blend कर रही हूँ आपने अगर मेरी makeup videos देखी हैं तो आपने जरूर से notice किया होगा कि मैं बहुत समय पहले real techniques का makeup sponge यूज किया करती थी या फिर कभी कभी मैंने pack का भी makeup sponge यूज किया हुआ है मैं usually अब brush यूज करना जादा पसंद करती हूँ अब मैं अच्छे से product को spread कर रही हूँ इवन मेरी जो eyelids है वो काफी pigmented है इसलिए मुझे color correction की सक्त जरूरत महसूस होती रही है हमेशा से ही इसलिए मैं legal pro का orange color character यूज कर रही हूँ थोड़ा जादा product आ गया finger पर अब मैं उसे अच्छे से blend कर रही हूँ और फिर दूसरी eyelid पर भी मैं product को spread कर रही हूँ अच्छे से थोड़ा थोड़ा मैं brush tip से ले रही हूँ क्योंकि मैं संबल के काम कर ना चाहती थी फिर भी मेरे हिसाब से मैरे कुछा नहीं apply कर लिया था color character तो अब ये गलती ना करें संबल कर product को use करें अब हम apply करेंगे एक लाजवाब product ये है Maybelline का instant age rewind concealer काफी अच्छा product है ये smooth like butter बहुत ही अच्छा लगता है मुझे इस product का finish और definitely अगर आप ये fine line से तो ये crease करेगा कोई भी concealer crease करेगा you can't really make it freeze proof पर जितने देर भी ये टिकता है let's suppose एक गंटे तो एक गंटे में एकदम से crease नहीं करता है ये अगर आप इसे अच्छे से सेट करें तो फिलाल मैं concealer को अच्छे से spread कर रही हूँ Amazon के brush के मदद से आप अपनी पसंद का कोई भी concealer brush या फिर आप damp sponge भी उस कर सकते है ये काफी important step है अगर आपने color correction नहीं किया तो आपको grey cast देखेगा जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ आप definitely अपनी under eyes को अच्छे से color correct करें और मैं फिलाल Swiss beauty का एक light colored concealer यूज़ कर रही हूँ अपने high points of the face को highlight करने के लिए और ये भी अच्छा concealer है मेरे skin tone से काफी light है इसलिए मैं ऐसे highlighting concealer यूज़ कर रही हूँ और brush के मदद से मैं concealer को अच्छे से blend कर रही हूँ ये एगनम से set नहीं होता है तो मुझे काफी time मिल गया इसे अच्छे से blend करने का और इसका जो formula है वो अच्छा है ये काफी affordable product है I highly recommend this क्योंकि ये अपना काम ठीक से करता है तो इसके जो consistency है वो भी अच्छी है और result भी अच्छा है क्योंकि अब मैं ऐसे regularly use करने लगी हूँ तो मुझे ये product अच्छा लगने लगा है for daily use अब हम आगे बढ़ते हैं और contouring के तरफ बढ़ते हैं और ये same brush है जिसने मैंने foundation apply किया था multi-purpose brush, right you can use any other fresh or clean brush तो मैं चैसे अपने cheekbones को chisel out कर रही हूँ इस lipstick के मदद से तो आप सोच रहूँगे कि मैंने इस lipstick को क्यों चूज किया contouring के लिए क्योंकि इसके इंदर grey undertone है और मेरे skin tone के साब से ये color perfect contouring shade है और मैं Focalure का face palette यूज करें जारी हूँ इसमें जो powder contour है उसको use करूँगे मैं की cream contour को set का निकले kind of set का निकले देखे अभी इसे हलके हाथ उसे मैं apply कर रहे हूँ जहां पर मैंने cream contour को place किया था और blend किया था ऐसे fish face बनाना एकदम mandatory नहीं है करूँ that's the reason why I made that face okay we are done with this process अब हम आगे बढ़ते हैं और अब मैं यूज करी हूँ Maybelline का fit me loose powder in the shade medium और मैं यूज करी हूँ health का ये sponge इसे मैं यूज करी हूँ अपनी eye area पर अपने concealer को set करने के लिए और अपने under eyes पर मैं loose powder का प्लाइ करी हूँ और अपने eyelids पर भी लगाए हूए concealer को मैं अच्छ से set कर रही हूँ as usual मैं काफी कम product पिक कर रही हूँ sponge की मदद से और उसे मैं अपने eye area पर apply कर रही हूँ ताकि concealer अच्छ से set हो जाए और crease ना करे again मैं आपको definitely suggest करना चाहूँगी कि आप अपने concealer को set करें अगर आप चाहते हैं कि वो इधर उदर ना फैले और crease में settle ना हो जाए okay just pay attention to this this is a very necessary step आप अच्छ से अच्छा भी आगे बढ़ते हैं और अपने brows को fill करते हैं आप brow wiz, brow pomade extra try use कर सकते हैं मैं use कर रही हूँ wet and wild का brow pencil affordable है और काफी अच्छ रिजल देता है तो that's the reason why I have been using it for years now मुझे बहुत अच्छा रखता है यह product कि इसके दूसरे end पे spoolie भी आती है जो थोड़े दिर में मैं आपको दिखाऊंगी कैसे मेरे हाथ में आ जाएगा because it's a very affordable product तो ऐसा तो होना ही था it's okay अभी मैं ऐसे अपने है को कूम करने के लिए यूज़ कर रही हूँ और अब मैं यूज़ कर रही हूँ आजकल का नया जो जो चस्का चड़ा है इस palette को यूज़ करने का वो palette यह है नस्तासिया का soft glam mini palette और पढ़ा पढ़ हम eye look करेंगे क्योंकि eye look पे जादा ध्यान मैंने देना नहीं है आज काफी low की रखना है अपने eye look को हलका सा मैंने matte brown shade लगा अपनी outer crease पर और inner half of the eyelid पर मैंने apply किया है shimmery shade that's it, that's it, we are done with the eyes और मैं सब उच्छे से blend कर रही हूँ एकी brush से as you can see okay अब हम आगे बढ़ रहे हैं और मैं apply कर रही हूँ essence cosmetics का lash princess mascara यह mascara मैंने recently अपनी haul video में भी दिखाया था अगर अपने मेरी haul videos नहीं देखें तो please आके देखें you'll really enjoy watching those videos, फिलाल मैं इस mascara की मदद से अपने lashes को define कर रही हूँ, यह product मुझे अच्छा लगा, lengthen करता है, volumize भी करता है और इसलिए मैं ऐसे इस वीडियो में दिखा रही हूँ और मुझे यह mascara आप अपनी पसंद का कोई भी mascara है उसकर सकते हैं, वैसे यह mascara काफी affordable है और इंडिया में भी available है आप eye look में एक brown liner भी कर सकते थे, I just didn't want to do that, इसलिए मैंने liner पूरी तर से skip किया है, और अपनी lower lash line को मैं अच्छे से define कर रही हूँ, with the help of this beautiful mascara अब मैं के prep plus prime fix plus को use कर रहे हैं अपने base को set करने के लिए अब हम आगे बढ़ेंगे और highlighter apply करेंगे, तो for color face palette में एक highlighter भी आता है, और वही यूज कर रही हूँ, मैं BH Cosmetics के highlighter brush के मदद से, मैं product को अपने high points of the face पर apply कर रही हूँ, आप देख सकते हैं यह highlighter कितना अच्छा देख रहा है, और actually trick यहाँ पर यह है कि आप अपनी base को पहले set कर ले, और अपना setting spray अच्छा से spritz कर ले, उसे हलका सा सूपने दे, उसके बाद अब highlighter लगाईए you'll just love the result आप देख सकते हैं कितना अच्छा देख रहा है highlight मेरी skin पर और चुकि highlighter को apply करना मेरा favorite makeup step है, तो मैं भावनाव में बहके बहुत ही सारा highlighter apply कर रही हूँ अब हम बढ़ते हैं अपने lips के तरफ तो मैं यूज कर रही हूँ के beauty का lip liner in the shade fame brown lip liner है makeup से बहुत ही अच्छा brown lip liner यूज कर रही थी bright and wild का chestnut lip liner है जो मैं यूज करती थी और इसके लावा अब मैं ये lip liner भी यूज करना पसं करती हूँ अब मैं यूज करी हूँ के लिपिस्टिक जो की wild child collection का हिस्सा है और इसे मैं अच्छे से apply करी हूँ अपने lips पर अब मैं यूज करी हूँ के beauty का lipstick in the shade debut और इसे मैं अपने lips पर अच्छे से apply करी हूँ to lighten the lip shade ये lip shade बहुत ही प्यारा lip shade है by the way अगर आपने इसका swatch नहीं देखा है मेरे youtube channel shots पर तो आप प्लीज जाके उस वीडियो को देखेगा अब मैं एक brown color का lip gloss जो की color pop का so juicy lip gloss है वो use कर रही हूँ and we are done पहले मैंने इस तरह से अपना hairstyle कर रखा था मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैंने अपने बाल खोल दिये और I know की clean makeup look में आपका hairstyle जो है वो बहुत matter करता है पर मुझे पर ये खुले बाल जादा बेटर लग रहे थे ऐसा मुझे लगा इसलिए मैंने अपने बाल खोल दिये overall makeup look जो है वो मुझे काफी अच्छा लगा and I really hope you enjoyed watching this video Tata